अलो मैं आपको आज बताने माला हूँ कि जो लोगों को स्ट्रेस है तो उन्होंने कैसा खुद को असेस करना या हम स्ट्रेस या तनाओं के भीतर है या उसके नीचे है या तनाओं को बहुत ज्यादा है या कैसा मालूमात कर लेना तो कुछ ऐसे लक्षन है या अपने आपको मालूम पढ़ेंगा कि मुझे तनाओं आरा कि नहीं आरा तो मैं आपको बताओंगा ताकि आप खुद असेस कर सकेंगे खुद का परिक्षन कर सकते है और खुद का परिक्षन करके मालूमात कर सकते है या फिर औरों का परिक्षन करके मालूमात कर सकते है कि यह व्यक्ति तना में है या नहीं है तो उसमें कुछ सवाल है वो खुदने खुद को पूछने का है सवाल ऐसे है, कि नमबर एक जैसा, कि मैं बहुत कठिन परिसिते में हूँ और मुझे भी रास्ता नहीं दिखा है, ऐसा लगना, मेरे में बहुत कुछ बुराई है और मेरे में अच्छा पन नहीं है, ऐसा लगना, फिर नए आदमियों के साथ में बात्चीत करने के लिए कच् अकलब आगे पीचे करना, या आत्मविश्वास नहीं रहना, लोग क्या कहेंगे, इसके लिए मेरे मत किसी के सामने नहीं बोलना, लोगों की इच्छा का मानसंदमान रख कर, फिर मैंने मेरे जो इच्छा है, उसको दबा देने का है, मेरे समस्या के बारे में, मैं लोगों के साथ में सीधी बात्चित नहीं कर सकता, मेरा कहना जो मेरे समस्या जो है, मैं लोगों के सामने बोलता नहीं हूँ, तब अपर या जाएंगा, ये चिंता से फिर मैं आखरी समय तक मेरा काम रुका जेता हूँ, तब कोई कठेन परसिती रही, तो मैं बहुत डर जाता अधिर भविषय के मुझे सिंता लगी रहीती है, और पिर उसमें मेरा टाइम पास कर रहा हूँ, कि भविषय में क्या हो ना, उसके बारे में सोच रहा हूँ, और मेरा समय काफी उसमे बीता रहा हूँ, तब मुझे आसं जल्दी आ जाते है, जल्दी मैं रो लेता हूँ, या मुझे बहुत जल्दी भावना विवश हो जाता हूँ, तब जब लक्षपूरती होती नहीं है, जब येश मिलदा नहीं है, तो मेरी मांसी का वस्ता बहुत बेचिनी जैसे हो जाती है, तब आराम करना मुझे बहुत कठिन लगता है, मैं आराम नहीं कर सकता है, या मुझ मुझे समय नहीं है आराम के लिए, ऐसा मुझे लगता है, तब तांतनाओ जब जहां रहेंगा ऐसा मुझे लगता है, तो वो परिसिति का सामना करने के लिए मैं आगे जाता नहीं हूँ, तब मेरे खुद के लिए मुझे समय निकालना कढ़िन हो जाता है, मेरे खुद के लि पर बरताओ करते नहीं, तब आप, आपके family को समय देते नहीं है, इसलिए वो नाराज़गी बताते हैं, तब आप आपके दोस्तों के साथ में मिलते नहीं हो, और दोस बोलते हैं, क्यों आजकल तुम मिलते नहीं हो, तब मतलई ये परिसिती ये इसमें भेई है, आप तनाव है करके हैं तो अपने आपको देखना है वह यह जो वह मैं बता रहा हूँ यह परिसितियां है क्या मेरे लिए वास्तों में है यह है क्या मेरे लिए अग़े का बताता हूं लोग मेरा फाइदा उड़ा वांते एस समस्लिक product मुझे बहुत hard work करना पड़ता है, बहुत जोर लगा के काम करना पड़ता है, तब मैं ज्यादा काम करता हूँ, मुझे यसा लगता है कि मुझे results और चाहिए और बहुत ज्यादा मैं काम करता हूँ, जो समय है, वो समय का, मतलब समय के घंटे जो जितने है काम करने के उससे ज जयादा बढ़ चुके है, कि मेरे काम पूरे होती नहीं है, और बहुत pending work है मेरे लिये लिए, तब मुझे ऐसा लगता है कि काम करने का बहुत मुझे अभी बहुत pressure आ रहा है, या अभी ऐसा nervous ने ज़ा रहा है, काम करने ही नहीं है, आप मुझे लगता है, तब काम करने के लि मैं दो-चार काम एक साथ करने के लिए कोशिच करता हूँ, तब कि बहुत सारे काम, ये भी काम करो, वो भी काम करो, वो भी काम करो, ऐसा, मैं मेरा बोलना और काम करना जो है, वो बहुत स्पीड से करता हूँ, तब मुझे ऐसा लगता है कि मेरा समयाना बहुत जल्दी- है 웃ो काम पहुंचने विलिए मुझे दो टाइम लगता है जह आता हूं काम पर मुझे दॉपने तयम लगता है तब joueर में खाना बहूर जलिदी का लेता हूं मैं कोई भी काम कहते- खते करता हूं तब मुझे हर्दम सर्णी जुकाम-कासी होते रहती है है मैं सिग्रेट या तमबकु का सेवन करता हूं तो, मैं मेडिटेशन के लिए, सम्मोन के लिए, या कोई एक्जरसाइस करने के लिए समय नहीं निकाल सकता हूं तब, मेरे दिनचरिया में परिश्रम का काम बहुत कम है, टेबल वर्क जादा है तब, और ज्यादा काम होने से मतलब स्ट्रेश आने के लिए, अपन बहुत ऐसे वो बार्डर पह, पहिए ये है ना कि कभी भी मतलबija का मतलब के आपको स्ट्रेश आ सकता है कभी भी, और स्ट्रेस तो आई रहा है, कभी भी आ सकता निस ट्रेस बहुत का शिकार हो सकते है आप, और उसके प्रोब्लम्स आपको आ सकते हैं, जैसा हमने देखा पहले cassette में, इसके पहले वाली वीडियो में, कि stress आने से anxiety, मतलब चिंता रोक, depression, वो आता है, फिर obsession, मतलब ये जो मंतर चाहिपना जो है, उसकी बीमारी होती है, hysteria होता है, काफी सारी मनोशारिक बीमारी यां होती रहती है, like diabetes है, blood pressure है, दमे की बीमारी है, या headaches है, migraines है, काफी सारी बीमारी है, stress की वज़े से, तनाव की वज़े से, होते रहती है, तो समझो, यह जो मैंने भी बता है, यह चीजे आपको हो रही है, या इसमें आप आपका, मतलब बरताओ कर रहे हो, behavior है, तो आपने सतरक होना जरूरी है, आप उले, आप तनाव में है, ऐसा समझने के लिए मैं आपको कुछ बताता हो, कि आप तनाव मैं काम कर रहे हैं, और भी कुछ चीजे है, वर आप बताता हूं, तो आप को तो यह चीजे गर में लाते हो, अर वह खराब नेकली, तो आपको बहुत गुस्सा आजाता है, तो आप अपने जीवन की, तो आपको इचीज घर में लाते हो, खरित के लाते हो, घर में आने के बाद में खराब ने के लिए आप बहुत घुसा कर लेते हो, तब फिर एखादे विक्ति ने आपको काम करने के लिए बहुत जादा कीमत मंग लिया, बहुत जादा पैसा मंग लिया और और लगा साभी ह आपको स्रह एक्षा हुं लिए प्हुत भुस्ता आज़ा प्धोट कि ऊपकर दे लिए और छाय आपसे शड़ पि उपर गिरुए और आप पहुत नारज हो गया गुशताु साथ आपकों भुसताएं खो गया पको आपको देर पक्ते को हुए orada होगी और किस नंसे पीछे से भूर जोर जोर से हॉन दिया कि तब कि आपने किसको किताब दिया या कुई चीज दिया और उसने वह समय पे पापस नहीं लोड़ा है तब आप गाडी चला रहे है और किसी ने आपको और टे किया पिछे से आया और आपको बोला कि आपको गाडी चलाना आथा कि नहीं आथा ऐसा दिखे लिए को मेंट पास कर भिया तो और चीजे ऊती होती है कि आपको in गुष्णा आ जाता है और एकदम blast bombarding हो जाता है तो मतलब आप बहुत ही तनाओ के नीचे मतलब जैसी वो आगविटी की तिल्ली मतलब पर इतना काड़ी तिल्ली लगी हुई रहती है तो बस घासलेट इसलेट डालके रखा हुआ है बस थोड़ा सा आपने घर्शन कर दिया तो अंगार लग दे तो ये चीज़े बहुत जरूरी है येदि आप meditation hypnosis, self-hypnosis, some more नुक्चार येदि आप करते हो regularly, relaxation, exercise तो stress से आपको बहुत अच्छा छुटकारा मिल सकता है Thank you very much झाल झाल